तो हेलो, एक बार फिर स्वागत है आपका unique IAS academy by Gulfam Ali Razi में। आज पॉलिटी की ग्यारहवीं क्लास या ग्यारहवीं वीडियो, और मैंने आपसे जैसे कि वादा किया था कि president के लिए मैं कई पार्ट्स में, कई भागों में वीडियो बनाऊंगा। तो president के लिए जो पिछला भाग था मैं उसको अपलोड कर चुका हूँ, अभी उसी से आगे हम लोग चलेंगे। इससे पहले president वाली क्लास में हम लोगों ने आर्टिकल 52, 53 और उसके बाद आर्टिकल 74, 75 इसका डिस्कशन किया है कि भारत का राष्ट्रपति होगा वो भारत में सर्वोच्च सेनापति होगा, और इसके अलावा उसका और मंत्रिपरिषद का क्या संबंध है। बयालीसवां संशोधन, चौवालीसवां संशोधन, बयालीसवें संशोधन ने किस तरह से राष्ट्रपति को पपेट बना दिया और किस तरह से चौवालीसवें संशोधन ने राष्ट्रपति को कुछ वास्तविक शक्तियाँ ये विवेकाधिकार दिए। इसके बारे में अगर आप डिटेल से जानना चाहें तो हमारी पिछली वीडियो देखिए, उससे आगे हम चलते हैं। आइए शुरू करते हैं। अब आर्टिकल 54 राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल की बात करता है, electoral electoral vote for president. अब निर्वाचन मंडल का मतलब आप समझेंगे, जैसे आपने कभी वोट दिया होगा स्टूडेंट यूनियन के इलेक्शन में, पार्षद के इलेक्शन में, ग्राम पंचायत नगर पालिका के इलेक्शन में या MLA MP के इलेक्शन में आपने ज़रूर वोट दिया होगा अगर आपकी एज 18 साल है तो। कुछ लोगों ने 18 साल से कम उम्र की वोट में भी, उम्र में वोट दे दिया होगा, है ना। हाँ, तो खैर अगर आपकी उम्र 18 साल है तो आप जिस इलाके के भी आप रहने वाले हैं वहाँ पर एक वोटर लिस्ट होती है, MLA MP या ग्राम पंचायत नगर पालिका के इलेक्शन में, हर इलेक्शन में अलग से एक वोटर लिस्ट होती है जिसे कहते हैं मतदाता सूची। उसमें आपका नाम है तो आप वोट देंगे। तो अगर आप एमएलए का, अगर आप एमएलए के इलेक्शन में वोट दे रहे हैं तो एमएलए के इलेक्शन में पूरी की पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी से जो वोटिंग लिस्ट है एक तरह से वो एमएलए का निर्वाचन मंडल है, यानी कि वो लोग जो उसको वोट देते हैं। उसी तरह से जो लोग, जो मेंबर राष्ट्रपति के चुनाव में वोट देते हैं वो कहलाते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य। समझ गए होंगे आप, है ना। तो अब राष्ट्रपति का जो निर्वाचन मंडल है उसमें कौन शामिल हैं, मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, आप लोग ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अगर मैं लिखूंगा तो बोर्ड पर जगह मेरे पास सीमित है, बड़ा बोर्ड लाऊंगा तो ये बहुत पीछे चला जाएगा, आपको दिखेगा कुछ नहीं। तो अगर आप मेरे साथ बैठे हैं तो कॉपी पेन लेकर के बैठिए साथ में, और अगर आप सीनियर स्टूडेंट्स हैं, आप बहुत सी चीज़ें जानते हैं तो लगे रहिए मेरे साथ, जो कुछ भी नया आपको मिले वो फ़ौरन अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। तो राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में संसद के दोनों सदनों के, लोकसभा और राज्यसभा के चुने हुए सदस्य, ध्यान रहे राष्ट्रपति चुनाव में संसद के दोनों सदनों के चुने हुए सदस्य, संसद के लोकसभा या राज्यसभा के जो मनोनीत सदस्य होते हैं उन्हें राष्ट्रपति चुनाव में वोट देने का अधिकार नहीं है, ठीक है। इसके अलावा जितने भी राज्य हैं हमारे यहाँ, उन सभी राज्यों की विधानसभाओं के चुने हुए सदस्य या निर्वाचित सदस्य, विधानसभा में अगर कोई मनोनीत सदस्य है तो उसे राष्ट्रपति के चुनाव में वोट देने का अधिकार नहीं है। इसके अलावा कुछ राज्य हमारे यहाँ ऐसे भी हैं जहाँ पर विधान परिषदें भी हैं, दो सदनी विधायिका है, जैसे संसद दो सदन है, लोकसभा राज्यसभा, तो कुछ राज्यों में दो सदनी विधायिका है, विधानसभा के साथ साथ विधान परिषद भी है। तो ध्यान दीजिएगा, विधान परिषद के सदस्यों को राष्ट्रपति चुनाव में वोट कास्ट करने का अधिकार नहीं है, ओके। फिर तीसरा, सत्तरवां संविधान का जो सत्तरवां संशोधन था उन्नीस सौ बयानवे का, उससे यूनियन टेरिटरी हमारे यहाँ दिल्ली और पुदुचेरी, पुराना नाम पांडिचेरी, नया नाम पुदुचेरी हो गया। दिल्ली और पांडिचेरी की जो विधानसभाएं हैं उसमें जो इलेक्टेड मेंबर हैं, चुने हुए सदस्य हैं, उनको भी वोट देने का अधिकार है। हमारे यहाँ और भी यूनियन टेरिटरीज़ हैं लेकिन वहाँ पर विधानसभा नहीं है। भविष्य में अगर वहाँ विधानसभा बनती है तो हो सकता है उनको भी अधिकार मिल जाए, लेकिन अभी विधानसभा वहाँ पर नहीं है। तो अब आप देखेंगे लब्बोलुबाब ये है कि संसद के दोनों सदन, सभी राज्यों की केवल विधानसभाओं के सदस्य और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी की विधानसभाओं के सदस्य। शर्त यह है कि केवल चुने हुए, केवल चुने हुए, मनोनीत मेंबर नहीं, और साथ ही साथ विधान परिषद के मेंबर भी नहीं। तो इससे मिलकर बनता है राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल। अच्छा, यहीं पर मैंने इस बोर्ड पे सबसे लास्ट में लिखा है कि निर्वाचन मंडल में कोई सीट खाली है, निर्वाचन मंडल में कोई सीट खाली है तो ये मुद्दा आया था सुप्रीम कोर्ट के सामने, किसी राष्ट्रपति किसी चुनाव में, चुनाव को इस आधार पर चैलेंज किया गया था कि साहब फला स्टेट में इलेक्शन नहीं हुए थे या इतनी जो जगहें थी एमएलए की एमपी की वो खाली थी, इसलिए इस चुनाव को निरस्त कर दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने व्यवस्था दी थी कि अगर निर्वाचन मंडल में मीन्स MLA MP की कोई सीट खाली है तो भी राष्ट्रपति का चुनाव होगा और वैध होगा। यानी कि अगर आ, कोई सीट एमएलए की एमपी की खाली है तो इस आधार पर आप चुनाव को नहीं रोकेंगे, चुनाव फिर भी होगा। ओके, यहीं पर इसी लाइन में एक बात मैंने और लिखी है कि हमारे संविधान में ये व्यवस्था है कि अगर राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर के किसी भी तरह का कोई डिस्प्यूट है, कोई विवाद है, राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर के कोई विवाद है, तो उसका एकमात्र समाधान जो होगा वो सुप्रीम कोर्ट में होगा। भारत में किसी और संस्थान को या न्यायालय को राष्ट्रपति चुनाव के विवाद पर निर्णय देने का अधिकार नहीं है, केवल केवल और केवल ये अधिकार राष्ट्रपति को। समझ रहे होंगे आप, ठीक है। अब आती है बात एमएलए और एमपी के के वोट की जो वैल्यू होती है उसका फार्मूला क्या। आप देखिए, आप एमएलए या एमपी के इलेक्शन में वोट डालने जाते हैं तो आप एक हैं, आपका एक ही वोट है, आपको दो या दो से ज़्यादा बार वोट डालने का अधिकार नहीं है। आप एक पर्सन हैं तो आपके वोट की वैल्यू एक ही है। लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा नहीं होता। राष्ट्रपति के चुनाव में एमएलए एक ही है लेकिन उसके वोट की वैल्यू जो है बहुत ज़्यादा है। एमपी एक ही है लेकिन उसके वोट की वैल्यू बहुत ज़्यादा है। तो कैसे ज़्यादा है और क्यों किया गया है, इसके बारे में हम लोग आइए डिस्कस करते हैं। मैंने लिखा है एमएलए या एमपी के वोट की वैल्यू निकालने का फार्मूला। मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। मैंने यहाँ ऑलरेडी पहले ही ये सारी चीज़ें लिख रखी हैं ताकि आपका समय बच जाए, क्योंकि ऑनलाइन क्लास है, डाटा भी खर्च होता है, और अगर मैं इसको सीधे सीधे यहाँ पर सबको लिखने लगूँ तो वीडियो इतनी लंबी हो जाएगी कि मैं उसको अपलोड भी नहीं कर पाऊँगा। 20 मिनट की वीडियो अपलोड करने में ही बहुत दिक्कत होती है। तो मैंने समय बचाने के लिए, डाटा बचाने के लिए और भी बहुत सारी सहूलियत के लिए मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर बोर्ड पे लिख रखी हैं। ओके, तो अब वोट के MLA MP के चुनाव में वोट का FORMULA हम निकालते हैं। सबसे पहले किसी राज्य के एक एमएलए के वोट की वैल्यू कितनी होगी राष्ट्रपति के चुनाव में, किसी राज्य का, जैसे मैंने यहाँ पर निकाल के दिखाया भी है, जैसे उत्तराखंड स्टेट का मैंने एग्जांपल लिया है, ये पूरा पूरा सही नहीं है, मैंने उत्तराखंड स्टेट की आबादी लगभग एक करोड़ मानी है। तो उत्तराखंड स्टेट के एक एमएलए के वोट की वैल्यू निकल के आ रही है 143 लगभग। ये बिल्कुल सही नहीं है, ये आंकड़ा पूरा सही नहीं है, 143 लगभग मैंने कहा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप लोग, ये बदलता रहता है, जैसे आबादी घटेगी बढ़ेगी वैसे वैसे ही बदलता रहता है। इसके लिए FORMULA मैंने यहाँ लिखा है कि आप मान लीजिए किसी भी, किसी भी स्टेट के एक एमएलए के वोट की वैल्यू निकाल रहे हैं आप, तो दिख रहा है वीडियो में दिख रहा है, तो राज्य, उस राज्य की कुल आबादी, उस राज्य की कुल आबादी, जिस राज्य के एमएलए के वोट की वैल्यू आप निकाल रहे हैं उसकी, उस राज्य की कुल आबादी, जैसे मैंने यहाँ उत्तराखंड के केस में लिखा ना, तो मैंने इसकी आबादी को मान लिया लगभग एक करोड़, बटा इसको किससे डिवाइड करना है, उस राज्य में विधानसभा में टोटल एमएलए कितने हैं, ध्यान रखें निर्वाचित एमएलए। तो उत्तराखंड में सत्तर एमएलए हैं, तो मैंने यहाँ पर सत्तर एमएलए लिख दिया है। इसको आपने डिवाइड किया और डिवाइड करने के बाद जो कुछ भी आया अगेन उसको थाउजेंड से आपने डिवाइड करना, अगेन थाउजेंड से आपने उसको डिवाइड करना है। तो इस तरह से ये है एक एमएलए के वोट की वैल्यू निकालने का FORMULA. राज्य की कुल आबादी बटे राज्य विधानसभा में कुल एमएलए, और ये जो कुछ भी आए डिवाइड करके उसको पुनः या फिर से एक हज़ार से हमने डिवाइड करना है। तो इस तरह से हमने एक करोड़ बटे सत्तर किया और भागा एक हज़ार, तो इस तरह से जब इसको हमने कैलकुलेट किया तो ये वैल्यू निकल के आई वन फोर्टी थ्री। तो अगर उत्तराखंड में चुनाव हो, सॉरी राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा है तो उसमें उत्तराखंड के एक एमएलए की वोट की वैल्यू होगी लगभग एक सौ तैंतालीस। ये किस पर डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है किसी स्टेट की आबादी पर, पॉपुलेशन पर, ठीक है। तो अब देखो जैसे यूपी की आबादी सबसे ज़्यादा है तो यूपी के एक एमएलए की वोट की वैल्यू भी सबसे ज़्यादा है। सिक्किम की आबादी सबसे कम है भारत में, तो सिक्किम के एक एमएलए के वोट की वैल्यू भी सबसे कम है। सिक्किम के एक एमएलए के वोट की वैल्यू सात निकल के आती है, सेवन। सिक्किम के एक एमएलए के वोट की वैल्यू सेवन या सात निकल के आती है। ओके, चलते हैं आगे। आप समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे, कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है तो वीडियो बैक करके देखिए दोबारा से। फिर भी अगर नहीं समझ में आ रही कोई चीज़ तो आप कमेंट कीजिए, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी तो उसके लिए मैं अलग से शॉर्ट वीडियो दो तीन मिनट की आपको समझाने के लिए अपलोड करूँगा। कोई एक बच्चा भी अगर मुझसे कहता है कि सर मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, तो आप प्लीज़ बताइएगा, मैं उस चीज़ को स्पेशली क्लियर करने के लिए नई वीडियो अपलोड कर दूँगा, लेकिन कमेंट ज़रूर करिएगा। अच्छा ठीक है, मैंने यहाँ लिख रखा है। अब राष्ट्रपति चुनाव में यहाँ पर एक शब्द आया था कोटा सिस्टम। आप देखें ना, हमारे यहाँ जो MLA MP के जो इलेक्शंस हैं उसमें एक व्यंग्य के तौर पर कहा जाता है कि हमारे यहाँ MLA MP के जो इलेक्शन हैं उसमें कुछ नहीं है साहब, उसमें तो यह है कि दौड़ हो रही है और दौड़ में जो पहले खंभा छू ले या दौड़ में जो पहले टच लाइन छू ले वो जीत जाता है, है ना। दौड़ में बीस तीस लोग शामिल हैं, सभी जोर लगा रहे हैं, जो सबसे आगे निकल गया, जिसने सबसे पहले फिनिश लाइन पार कर ली वो जीत गया।
यही तो हमारे यहाँ MLA MP के इलेक्शंस में या ग्राम पंचायत नगर पालिका इलेक्शन में कितना दिलचस्प हो जाता है जब एक ही सीट पर आठ आठ दस दस दावेदार खड़े हो जाते हैं तो किसी को दस परसेंट वोट, किसी को दो परसेंट, किसी को बीस परसेंट, पता चला इक्कीस परसेंट वाला जीत गया। तो इक्कीस परसेंट वाला जो है वो टोटल जो आबादी है उसका प्रतिनिधि नहीं है। लेकिन क्या है, हमने रिवाज बनाया कि किसी सीट पर दस लाख, मान लीजिए कोई एमएलए की सीट है, वहाँ पर पाँच लाख वोटर हैं, पाँच लाख वोटर हैं, वहाँ पर छः कैंडिडेट हो गए, वोटों का कटा हुआ, ज़बरदस्त कटा हुआ, पता चला जिसको अस्सी हज़ार वोट मिले थे वो जीत गया। तो सबका प्रतिनिधि नहीं है, सबने उसको वोट नहीं दिए, वो अंधों में कान्हा राजा हो गया एक्चुअली। लेकिन हमारे यहाँ जो सिस्टम है, पॉलिटिकल सिस्टम है, उसमें यही है कि जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे वो जीतेगा, वो एमएलए या वो एमपी बनेगा। ओके, चलते हैं आगे। तो अब हाँ, तो president के चुनाव में, president के चुनाव में ऐसा नहीं होता। president, अब president को हमने बहुत ही प्रतिष्ठा और गरिमा दी है, तो उसके चुनाव का तरीका भी हमने खास रखा। आप देखें ना, वोटिंग सिस्टम, उसके निर्वाचन मंडल में कौन-कौन शामिल हैं। अब कोटा सिस्टम का यह है कि president के चुनाव में, अच्छा यहाँ आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात और बताता चलूँ, मैं कुछ आपको बताना भूल गया, दोबारा बता देता हूँ मैं, अभी इस बात पे मैं फिर से आऊँगा, फ्लो में बह गया मैं, इस बात पे मैं फिर से आऊँगा। एमएलए के, एमएलए जो एमएलए है, आ, जो एक एमएलए है उसके वोट की वैल्यू निकालनी तो मैंने आपको बता दी, लेकिन एमपी के वोट की वैल्यू निकालने का जो फार्मूला है वो मैंने आपको नहीं बताया, यहाँ पर है, ये देखिए। अगर आप एक एमपी, एमपी माने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो चाहे लोकसभा का हो या राज्यसभा का हो, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चाहे वो लोकसभा का मेंबर हो या राज्यसभा का मेंबर हो, उसके वोट की वैल्यू कैसे निकालेंगे आप? एक, एक एमपी के वोट की वैल्यू कैसे निकालेंगे आप? देखें, सभी एमएलए, सभी एमएलए का मतलब ये है कि हमारे जितने राज्य विधानसभाएं हैं उनके एमएलए और दिल्ली और पुदुचेरी के जो एमएलए हैं उन सभी के एमएलए, उन सभी एमएलए के वोट को आपने इकट्ठा किया, जोड़ लिया। जितने भी एमएलए हैं, जैसे मैंने आपको उत्तराखंड में एक सौ तैंतालीस एक एमएलए के वोट की वैल्यू आई है तो एक सौ तैंतालीस गुणा सत्तर करेंगे तो उत्तराखंड के एमएलए के वोट की वैल्यू इतनी हो गई। उसी तरह से यूपी के एक एमएलए की वोट की वैल्यू जितनी भी आएगी गुणा चार सौ तीन करेंगे, क्योंकि यूपी में विधानसभा की चार सौ तीन सीट हैं। ओके, तो इसी तरह से पूरे भारत में जितने भी ये एमएलए हुए, इसमें शामिल हैं दिल्ली और पुदुचेरी के एमएलए भी, इन सभी के वोट की वैल्यू हम जोड़ेंगे, जोड़ के इकट्ठा कर लेंगे और उसे भाग कर देंगे किससे, संसद के दोनों हाउस में जो टोटल इलेक्टेड एमपी हैं। इसका मतलब यह है कि सभी एमएलए की वोट की वैल्यू मिलाई, उसको डिवाइड किससे किया, लोकसभा और राज्यसभा के चुने हुए सदस्यों की संख्या से। तो इस तरह से एक एमएलए, एक एमपी के वोट की वैल्यू निकल कर आती है। ऐसा क्यों किया हमने? ये फार्मूला एक एमपी के वोट को निकालने का ये फार्मूला हमने क्यों किया है? बुक्स में लिखा हुआ भी है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आपने कहीं नहीं पढ़ा है तो ये ध्यान रखिएगा। ऐसा हमने इसलिए किया है ताकि संसद और सभी राज्यों की विधानसभाओं की जो ताकत है वो बराबर रहे। किसमें? राष्ट्रपति के चुनाव में। जितनी ताकत संसद की रहे उतनी ही ताकत जो है सभी राज्यों की विधानसभाओं की रहे।
समझ रहे? फिर से कह दूँ, हम, हमने ऐसा इसलिए किया है, एक एमएलए, एक, एक एमपी के वोट की वैल्यू निकालने का जो फार्मूला हमने क्या किया, जितने भी एमएलए हैं सभी के वोट की वैल्यू हमने जोड़ी और उसे डिवाइड कर दिया दोनों सदनों के जो इलेक्टेड मेंबर हैं उनकी कुल संख्या से। अब डिवाइड करके जो आ रहा है वो एक एमपी के वोट की वैल्यू की होगी। ये ऐसा क्यों किया? ये ऐसा इसलिए किया ताकि राष्ट्रपति के चुनाव में जितना महत्व सभी राज्यों की विधानसभाओं का है उतना ही महत्व संसद के दोनों सदनों का रहे, दोनों को बैलेंस करने के लिए। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हो जाती है, हो जाती है कि जो भी सत्ताधारी दल होता है जिसे लोकसभा में बहुमत प्राप्त होता है, आप देखें ना राज्यसभा में सीटें लोकसभा की तुलना में लगभग आधी हैं, आधी से भी कम है। लोकसभा में जो सीटें हैं राज्यसभा से वो दोगुने से भी ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर लोकसभा में जिसे मेजोरिटी होती है या लोकसभा में जिसके पास ज़्यादा सीट होती हैं वो वो दल या वो पार्टी राष्ट्रपति के चुनाव में एक एडवांटेज पा जाता है। अब क्यों पाया जाता है, ये सही है या गलत है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। मैं सिर्फ आपको बता के चल रहा हूँ कि जिसको लोकसभा मेजोरिटी है, जिसके पास लोकसभा में सीटें ज़्यादा हैं, राष्ट्रपति के चुनाव में या उपराष्ट्रपति के चुनाव में भी वो एडवांटेज पा जाता है। ओके, चलिए अब आगे चलते हैं। तो मैं कहाँ था? मैं था कोटा सिस्टम पर। तो कोटा सिस्टम का मतलब ये है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में जितने भी वोटर हैं, या आप कह सकते हैं MLA MP के वोट की जो टोटल वैल्यू है, सपोज टोटल वैल्यू आपको समझाने के लिए मैं कहते हैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, सपोज जो टोटल वैल्यू है वो हंड्रेड है निर्वाचन, हालाँकि हंड्रेड से कहीं गुना ज़्यादा है, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ। सपोज राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में जो टोटल वोट हैं, टोटल वोट वैल्यू है वो हंड्रेड है, इसका आप आधा कीजिए, कितना हो गया फिफ्टी, फिफ्टी में आप एक और जोड़ दीजिए फिफ्टी वन। तो अब राष्ट्रपति इलेक्शन में कितने भी कैंडिडेट क्यों ना हों, ऐसा नहीं है कि जिसको ज़्यादा वोट मिल जाएंगे वो जीत जाएगा ना। जीतने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास सबसे ज़्यादा वोट तो हो ही हो, साथ ही साथ जो टोटल वोट हैं उनका आधे से एक अधिक वोट आपको मिले हों, तभी आपको विजयी घोषित किया जाएगा, अदरवाइज नहीं। यह है कोटा सिस्टम कि निर्वाचन मंडल में जितने वोट हैं उनके आधे से एक ज़्यादा वोट आपको मिलने चाहिए। सबसे आगे तो आप होने ही चाहिए, लेकिन उसमें निर्वाचन मंडल में आधे से एक अधिक वोट आपके पास होना चाहिए, इसे कहते हैं कोटा सिस्टम। तो कोटा पाना ज़रूरी है। अब कई बार क्वेश्चन आता है कि कौन से राष्ट्रपति थे जो second round की वोटिंग के बाद निर्वाचित घोषित हुए। अब ये क्या है भाई, फर्स्ट राउंड की वोटिंग और second round की वोटिंग, तो इसके, इसको भी मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। इसके लिए भी मैंने यहाँ पर कुछ जगह छोड़ी है। देखिए आप लोग क्या करते हैं, जैसे आपने इलेक्शन में वोट दिए होंगे MLA MP में, अब तो ईवीएम का ज़माना आ गया है, है ना, ईवीएम साथ में रखी है, लगभग सभी लोगों ने वोट दिया होगा, ईवीएम लगभग सभी ने देखी होगी, ईवीएम, ईवीएम वीवीपैट लगभग सभी ने देखी होगी।
बैलेट बॉक्स लगा हुआ है ईवीएम के ऊपर, सभी कैंडिडेट के नाम लिखे हुए, निशान लगे हुए, आपने सामने वाला बटन दबा देना, आपने किसी एक को बटन दबाना। अच्छा, जैसे अभी भी जो ग्राम पंचायतों को, नगर पालिकाओं के जो चुनाव हो रहे हैं वो अभी भी बैलेट पेपर पर हो रहे हैं, मतपत्र जिसे कहते हैं ना, तो आपको मतपत्र दे दिया जाता है मोड़ के, एक आपको मोहर दे दी जाती है और आपने जिसको वोट देना है उस पर आपने जा कर के मोहर लगा देती है, है ना। नारा चलता ना, ठप्पा मारो तान के उसके निशान पे, अब जिसके भी निशान पे आप मारना चाहो ना, है ना। तो आपने जो है कि किसी एक किसी एक के नाम पर या उसके निशान पर आपने मोहर लगा देनी है। लेकिन अगर आपने दो निशानों पर या दो से दो से ज़्यादा निशानों पर आपने मोहर लगा दी तो वो आपका वोट कैंसिल हो जाएगा, वो गिना नहीं जाएगा, वोटिंग में वो गिना नहीं जाएगा। अच्छा हाँ, यहाँ पर एक चीज़ मैं बताना भूल गया आपको, ये जो कोटा सिस्टम की बात मैं कर रहा था, निर्वाचन मंडल में टोटल वोट तो हैं ही हैं जितने भी हैं, लेकिन जितने वैध मत पड़े हैं, वैध मत समझ रहे हैं ना, जब वोट पड़ते हैं तो पता चला कुछ लोग तो वोट डालने नहीं आए, उनको हमने काउंट नहीं करना है। कुछ लोग वोट डालना आए लेकिन उनका वोट किसी वजह से कैंसिल हो गया, उनको भी हमने काउंट नहीं करना है। जो वोट पड़े हैं, जो लीगल वोट पड़े हैं, उनका आधा प्लस वन, ध्यान रखना है, मैं पीछे बताना भूल गया, अब बता देता हूँ, है ना, ओके। निर्वाचन मंडल में जब आप कोटा निकालेंगे तो जो टोटल लीगल वोट पड़े हैं उनका आधा प्लस वन, ओके। तो अब यहाँ पर आ जाते हैं, तो अगर आप जैसे आपको बैलेट पेपर मिला है, आपने दो या दो से ज़्यादा निशानों पर आपने मोहर लगा दी है तो आपका वोट कैंसिल हो जाएगा। ईवीएम में ये चांस नहीं है, ईवीएम में आपने एक बटन दबाया, वो मशीन लॉक हो जाती है अपने आप, ठीक है। अब जब तक प्रिजाइडिंग ऑफिसर उसको ऑन नहीं करेगा वोट नहीं पड़ेगा। लेकिन राष्ट्रपति चुनाव में ऐसा नहीं है। राष्ट्रपति चुनाव में आप, राष्ट्रपति जो चुनाव है वो ईवीएम से नहीं हो रहा अभी, उसके लिए आपको एक बैलेट पेपर मिलता है, वो ईवीएम से शायद अभी होगा भी नहीं, उसके लिए मशीनों में अपग्रेडेशन करना पड़ेगा। क्यों नहीं होगा मैं आपको बताता हूँ। आपको कागज़ का एक बैलेट पेपर मिलेगा, उस पर हर कैंडिडेट के नाम लिखे होंगे। यहाँ पर आपको शायद दिखाई दे रहा होगा A B C D E मैंने करके लिख रखा है, ये अलग अलग कैंडिडेट हैं, A B C D E अलग अलग कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। अब इनके आगे मैंने यहाँ एक पाँच दो चार तीन ऐसे करके लिखा है। ऐसा क्यों लिखा है? एक्चुअली president इलेक्शन में आपको एक बैलेट पेपर मिलेगा, उस पर हर कैंडिडेट का नाम लिखा होगा जो चुनाव में प्रत्याशी हैं, कैंडिडेट हैं, उम्मीदवार हैं, चुनाव में खड़े हुए हैं। उनके नाम के आगे आपने उनको प्रेफरेंस देनी है। जैसे यहाँ पर तीन और दो पाँच कैंडिडेट हैं, दिख रहा दिख रहा होगा शायद, दिख रहा है स्क्रीन पे दिख रहा है? हाँ, यहाँ पर टोटल नहीं, आप बैठिए, आप बैठिए, देख लीजिए एक बार, दिख रहा है टोटल पाँच कैंडिडेट हैं, यहाँ पर टोटल पाँच कैंडिडेट हैं। अब आपने इनको प्रेफरेंस देनी है, नम आपने आप किसको पहली, किसको दूसरी, किसको तीसरी, किसको चौथी, किसको पांचवी प्रेफरेंस दे रहे हैं, देना ज़रूरी है, ध्यान रखें प्रेफरेंस सभी को देनी ज़रूरी है। अगर आपने किसी एक के आगे लिख दिया तो वोट आपका कैंसिल हो जाएगा। सभी को आपने प्रेफरेंस देनी है, किसको पहली, किसको दूसरी, किसको तीसरी, किसको चौथी और किसको पाँचवीं। अब जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है, मैंने मिस्टर ए को पहली, मिस्टर बी को पाँचवीं, मिस्टर सी को दूसरी, मिस्टर डी को चौथी और मिस्टर ई को तीसरी प्रेफरेंस दी है मैंने, ठीक है। इस तरह से तमाम जो बैलेट पेपर होते हैं वो होते हैं। अब काउंटिंग शुरू होती है। काउंटिंग जब शुरू होती है, जिसे हम कहते हैं फर्स्ट राउंड की वोटिंग, उसमें क्या होता है, ये लिए जाते हैं और देखा जाता है कि जो फर्स्ट प्रेफरेंस है, पहले नंबर की जो वरीयता है किसको कितनी मिली है। अब यहाँ पर खैर जगह नहीं है इतनी, लेकिन मैं वैसे बता देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ, आप लोग देख तो लेंगे। मान लीजिए मिस्टर ए को नौ वोट मिले हैं फर्स्ट प्रेफरेंस के, मिस्टर बी को ग्यारह मिले हैं, मिस्टर सी को तेरह मिले हैं, मिस्टर डी को चौदह मिले हैं, मिस्टर ई को जो हैं दो मिले हैं। ठीक है, तो अलग अलग जो प्रथम वरीयता के वोट हैं, फर्स्ट प्रेफरेंस के जो वोट हैं, सबको अलग अलग मिले हैं। अब इन्हीं को गिना जाएगा। अभी अभी जो आपके जो बैलेट पेपर हैं, जो जितने भी कैंडिडेट हैं, उनके सभी के बैलेट पेपर लिए जाएंगे और ये देखा जाएगा कि फर्स्ट प्रेफरेंस, पहला नंबर का जो वोट है, फर्स्ट प्रेफरेंस का जो वोट है, किसको कितना मिला है, वो सबको अलग अलग काउंट किया जाएगा। उसमें देखा जाएगा कि भाई इस इन दो को जो है सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं या इन तीन को सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं, कौन से, फर्स्ट प्रेफरेंस के। अब मिस्टर सी को फर्स्ट प्रेफरेंस के वोट सबसे ज़्यादा मिले हैं और जो टोटल कोटा चाहिए जीतने के लिए वो कोटा भी वो पा गए हैं, तो वो इलेक्शन में विजयी घोषित कर दिए जाएंगे। लेकिन अगर ऐसा हो जाता है कि मिस्टर ई को सबसे ज़्यादा वोट मिले फर्स्ट प्रेफरेंस के, लेकिन जो कोटा है आधे से एक अधिक, वो नहीं पा पाए वो, अब सेकेंड राउंड की वोटिंग होगी। अब जब सेकेंड राउंड की वोटिंग होगी तो उसमें क्या किया जाएगा कि सभी के बैलेट पेपर देखे जाएंगे और उसमें देखा जाएगा कि भाई ये जो मिस्टर बी हैं, बी फॉर बैट, ये मिस्टर बी जो हैं इन्हें फर्स्ट प्रेफरेंस के वोट सबसे कम मिले हैं। मिस्टर बी जो हैं, अच्छा यहाँ पर किसको मिले, यहाँ पर मिस्टर सी को, ओके इसको देख लेते, यहाँ पर मिस्टर सी को नहीं, नहीं मिस्टर सी को नहीं, मिस्टर ए को, यहाँ पर मिस्टर ए को जो फर्स्ट प्रेफरेंस का जो वोट है वो सबसे कम मिला है। ऐसे मान लीजिए, मान लीजिए मिस्टर ए को फर्स्ट प्रेफरेंस का वोट सबसे कम मिला, सपोज, चलिए यहाँ पर जो भी है जैसा भी है उसको छोड़िए। आपने देखा कि मिस्टर ए को फर्स्ट प्रेफरेंस के वोट सबसे कम मिले हैं, तो मिस्टर ए को काउंटिंग से अलग कर दिया जाएगा, उन्हें बाहर कर दिया जाएगा, यानी कोई टूर्नामेंट चल रहा है उसमें से वो एलिमिनेट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि उन्हें फर्स्ट राउंड की वोटिंग में सबसे कम वोट मिले, किनको, मिस्टर ए को। लेकिन इनका रोल भी अहम है। अब इनके बैलेट पेपर कलेक्ट किए जाएंगे और ये देखा जाएगा कि इनके बैलेट पेपर में जो सेकंड प्रेफरेंस है किसको कितनी मिली है, बी को सेकंड प्रेफरेंस के वोट इसमें कितने मिले हैं, सी को कितने मिले हैं, डी को कितने मिले हैं और ई को कितने मिले हैं। अलग अलग देखा जाएगा कि मिस्टर ए जो कि एलिमिनेट हो चुके हैं, क्यों एलिमिनेट हो चुके हैं, क्योंकि इनको फर्स्ट प्रेफरेंस के वोट सबसे कम मिले हैं। अब इन्हें जो सेकंड राउंड, इन्हें जो सेकंड प्रेफरेंस के जो वोट मिले हैं, इन्हें जो आ, इन्हें इनके बैलेट पेपर में, सॉरी मैं फिर से गलत बोल गया, इनके बैलेट पेपर में ये देखा जाएगा कि जो सेकंड प्रेफरेंस है वो किसको कितनी है। मिस्टर ए के बैलेट पेपर में सेकंड प्रेफरेंस किसको कितनी मिली है, द्वितीय वरीयता किसको कितनी मिली है। फिर से मैं रिपीट कर दूं कि फर्स्ट प्रेफरेंस मिस्टर ए को सबसे कम मिली थी, इसलिए उन्हें बाहर कर दिया गया। अब इनका देखा जाएगा कि इनके बैलेट पेपर में सेकंड प्रेफरेंस किसको किसकी मिली है। मिस्टर बी को इतने वोट मिले हैं इनके बैलेट पेपर में सेकंड प्रेफरेंस के, मिस्टर सी को इतने, मिस्टर डी को इतने और मिस्टर ई को इतने वोट मिले हैं। तो ये सभी वोट जो हैं A B C D E में बांटे जाएंगे।
मिस्टर ए को फर्स्ट प्रेफरेंस में सबसे कम वोट मिले थे, ठीक है, उन्हें बाहर कर दिया गया। अब इनके बैलेट पेपर को खंगाला गया, इनके बैलेट पेपर में देखा गया कि जो दूसरी वरीयता है वो बी को कितनी मिली है, सी को कितनी मिली है, डी को कितनी मिली है और ई को कितनी मिली है। जितनी जितनी संख्या है वो सभी इनके वोट मान लिए जाएंगे। वी को जितने मिले हैं वी के वोट, सी को जितने मिले हैं सी के वोट, डी को जितने मिले हैं डी के वोट, ई को भी जितने मिले हैं वो ई के वोट। किसके? सेकंड प्रेफरेंस के, ठीक है ना। इसीलिए इसे सेकंड राउंड की वोटिंग भी कहा जाता है। और वो जोड़ दिए जाएंगे इनके वोटों में। इनको जो, जो शुरुआत में प्रथम वरीयता के जो वोट मिले थे उनमें वो ऐड कर दिए जाएंगे। ऐड करने के बाद देखा जाएगा कि अब किसी को कोटा मिल रहा है, अगर कोटा मिल गया आधे से एक अधिक तो ठीक है, अदरवाइज अब थर्ड राउंड की वोटिंग होगी। अब जब थर्ड राउंड की वोटिंग होगी तो ये देखा जाएगा कि सेकंड प्रेफरेंस सबसे कम किसको मिली है। अब जिसको सेकंड प्रेफरेंस सबसे कम मिली है उसको बाहर कर दिया जाएगा और उसके बैलेट पेपर इकट्ठे किए जाएंगे। उसमें देखा जाएगा कि इसके बैलेट पेपर में थर्ड प्रेफरेंस किसको कितनी कितनी मिली है, तो जितनी जितनी मिली है बाकी को दे दी जाएगी, कोटा पूरा हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो चौथे राउंड की, पांचवें राउंड की, छठे राउंड की गिनती होगी और ये तब तक होता रहेगा जब तक कि जीतने वाले को कोटा ना हासिल हो जाए, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, बल्कि आज के नहीं, इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे। बहुत सी चीज़ें हैं अभी president के, बहुत सारी वीडियो हमें बतानी पड़ेंगी president के लिए, और मैं ब्रेक इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि ताकि मैं वीडियो बेहतर तरीके से अपलोड कर सकूँ। Thank you.
गर्मी लगी बस।